बिना कील लगाए कुर्सी बना सकता है तो क्या हम अपनी कुर्सी ले नहीं सकते? कहूँगा कि ये शुरुआत अब ऐसी होगी, ये पूरे हिंदुस्तान में फैलेगी और समाज इकट्ठा होगा। और हमें इस बात की बड़ी खुशी है कि ये कार्यक्रम जो हुआ है, ये पटना से शुरू हुआ है और ये पहली बार हो रहा है कि विश्वकर्मा भगवान के पांचों पुत्र इकट्ठे होकर एक महारैली कर रहे हैं।
नमस्कार, आप live cities देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ रोहित वर्मा। देखिए, पटना में कल 12 तारीख को बड़ा कार्यक्रम है। ये बड़ा कार्यक्रम Vishwakarma Samaj के द्वारा किया जा रहा है। भारतीय विश्वकर्मा महासंघ जो अपनी हक की लड़ाई के लिए बिहार के कोने-कोने का भ्रमण कर रहे थे, मगर अब काउंटडाउन शुरू हो चुका है। काउंटडाउन कल को लेकर एक तरफ बिहार की सियासी राजनीति में कल Floor test होना है और दूसरी तरफ ये तैयारी मिलर हाई स्कूल में चल रही है और बड़े-बड़े दिग्गजों का साथ भी विश्वकर्मा महासंघ को मिल रहा है, भारतीय विश्वकर्मा महासंघ को मिल रहा है। और ऐसे में देखिए, जो देश के सातवें राष्ट्रपति रह चुके ज्ञानी जैल सिंह के पौत्र यानी पोता, उनका भी साथ अब मिल चुका है। सबसे पहले हम आप ही से शुरुआत करते हैं। अब तो लोगों का समर्थन जो है आपको मिलने लगा है मुकुल जी, क्या लगता है कल का कार्यक्रम सफल लगभग तय?
कल का कार्यक्रम बहुत ही व्यापक और बहुत बड़े पैमाने पर सफल रहेगा, आशा ही नहीं पूर्ण विश्वास है हमें। और उसके लिए पूरे बिहार के कोने-कोने से सब लोग आ रहे हैं और पूरे देश में हमारे Vishwakarma Samaj के जितने भी बुद्धिजीवी, जितने भी सक्षम लोग हैं, वो सब लोग आ रहे हैं। सब लोगों का साथ और सहयोग मिल रहा है। हमारे माननीय सातवें राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह के पुत्र इंद्रजीत सिंह भी आए हुए हैं। हमारे रामगढ़िया बोर्ड के चेयरमैन साहब आए हुए हैं, जितेंद्र पाल सिंह बग्गा जी, आप उनसे बात कीजिए।
देखिए, किस तरीके से Vishwakarma Samaj है जिनकी लड़ाई मुकुल जी लड़ रहे हैं, आप लोगों का साथ समर्थन कितना है इन लोगों के साथ?
देखिए, हमारा साथ इनके साथ तन मन धन से है। जो असली बात तो ये है, आज तक जितनी भी पार्टियां आई हैं, कोई भी पार्टी रही है, वो हमारे समाज का शोषण करती आई और आज तक उनका शोषण होता ही आया है।
जी। जी।
और ये पहली बार हो रहा है कि विश्वकर्मा भगवान के पांचों पुत्र इकट्ठे होकर एक महारैली कर रहे हैं, जिनकी अध्यक्षता हमारे मुकुल आनंद जी कर रहे हैं। बड़ा अच्छा स्टेप उन्होंने उठाया है और हमारा पूरा समाज, रामगढ़िया समाज, सब उनके साथ है, तन मन धन के साथ उनके साथ है। और हमें इस बात की बड़ी खुशी है कि ये कार्यक्रम जो हुआ है, ये पटना से शुरू हुआ है, क्योंकि पटना एक ऐसी धरती है जहाँ पे हमारे गुरु जी, गुरु गोविंद सिंह जी की धरती है ये, और वहाँ से शुरुआत हो रही है।
जी।
और मैं ये कहूँगा कि ये शुरुआत अब ऐसी होगी, ये पूरे हिंदुस्तान में फैलेगी और समाज इकट्ठा होगा और जो हमारे समाज के हक हैं, जो हमें चाहिए, अगर हमारा समाज बिना कील लगाए कुर्सी बना सकता है तो क्या हम अपनी कुर्सी ले नहीं सकते?
लगता है उनके उनके साथ अन्याय हो रहा है, सत्ता में हिस्सेदारी नहीं है।
बिल्कुल नहीं है। देखिए, मैं बेशक कहूँ, मैं प्रधानमंत्री जी का एक शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने विश्वकर्मा स्कीम निकाली है एक, लाल किले से विश्वकर्मा समाज का नाम भी लिया, पर उनको मैं ये आपके माध्यम से ये कहना चाहता हूँ कि वो ठीक है, स्कीमें तो हमारे रामगढ़िया कहते हैं कि जो विश्वकर्मा समाज का बच्चा भी है जब पैदा होता है तो वो इंजीनियर होता है, तो स्कीमें बनाने में हम बहुत माहिर हैं, हम बना लेंगे, पर हमें जो हिस्सेदारी चाहिए, हमारी राजनीतिक हिस्सेदारी चाहिए, उसके लिए हमारी ये लड़ाई है ये, और इसकी लड़ाई हम तब तक लड़ते रहेंगे जब तक हमें हमारी हिस्सेदारी नहीं मिल जाएगी।
तो लगता है कि जो हक की लड़ाई लड़ रहे हैं उसमें जीत हासिल हो जाएगी आने वाले दिनों में और कल के बाद।
देखिए, जिस तरीके से मुकुल आनंद जी ने ये पहल की है, ये पहल करना ही बहुत बड़ी एक, एक बहुत बड़ा कदम है।
जी।
उन्होंने अपने जीवन की सारी पूंजी और सारी मेहनत इस पे लगा रहे हैं और एक पहल कर रहे हैं, और हम सारा समाज, और मैं तो यहाँ तक आपके माध्यम से ये कहना चाहता हूँ कि जो जो Vishwakarma Samaj है वो सारा इनका साथ दें और इस रैली को कामयाब करें कि इनके जो राजनीतिक लोग बैठे हैं बड़े-बड़े, जो हमारे शोषण करते हैं, इनके कानों में कुछ आवाज़ जाए कि हमारा समाज है।
जी, तो कल कितनी भीड़, अब तो साथ इनका भी मिल गया,
लाखों लाख लोग आएंगे, क्योंकि ये जगह बहुत छोटी पड़ जाएगी, बहुत छोटी पड़ जाएगी।
जगह छोटी पड़ जाएगी।
जगह है कहाँ इसमें, तो बहुत छोटी पड़ जाएगी। कल पूरा पटना जाम रहेगा। कल वहाँ भी Floor test है, यहाँ भी Floor test होगा।
यहाँ भी मतलब पता चल जाएगा कि आने वाले दिनों में कितनी हिस्सेदारी मिलने वाली।
सरकार में बैठे जितने लोग हैं, जितनी भी पॉलिटिकल पार्टियां हैं, उनके कान के चदरे फट जाएंगे कल के आवाज़ के बाद।
अच्छा,
अब ये कल ही देखा जाएगा कि लोग किस तरीके से विश्वकर्मा पुत्र जागे हैं और आगे इस अभियान को हम लेकर तब तक चलाते रहेंगे जब तक कोई विश्वकर्मा का बेटा, का बेटा बिहार का मुख्यमंत्री नहीं बन जाए।
समाज के द्वारा कल एक बड़ा कार्यक्रम होना है, आप लोगों का भी साथ, रामगढ़िया बोर्ड का भी साथ अब मिल चुका है। क्या लगता है कल के कार्यक्रम में किस तरीके से समर्थन आप लोगों के द्वारा दिया जाना है?
हम दिल्ली से उचित तौर पे इस कार्यक्रम के लिए आए हैं। जो मेहनत पिछले चार साल में मुकुल जी ने पूरे बिहार में घूम घूम के अलग अलग अठतीस जिला में जो किया है, मैं समझता हूँ उसका कल परिणाम बहुत बढ़िया परिणाम होगा।
जी, मतलब भीड़ उम्मीद है कि आ जाएगी।
बहुत बहुत भर के भीड़ होगी और ये देखने के लिए हमारे Vishwakarma Samaj की आंखें तरस गई थी जो कल ये कार्यक्रम होने जा रहा है।
खास तौर पे आप लोग सिर्फ कल के कार्यक्रम के लिए दिल्ली से आ गए?
सिर्फ इसी कार्यक्रम के लिए कल दिल्ली से आए हैं हम सब लोग, इसको अटेंड करने के लिए और इसको कामयाब करने के लिए आए हैं।
दिल्ली से आए सर आप?
दिल्ली से, दिल्ली से।
क्या लगता है ये कार्यक्रम कल सफल हो जाएगा?
बहुत बढ़िया सफल होगा, बहुत लाखों की भीड़ इकट्ठी होगी यहाँ पे।
लाखों लाखों की भीड़।
जिस हिसाब से मुकुल जी लगे हुए हैं उस हिसाब से ये तो बहुत चढ़ती कला में रहेंगे।
कल से ये समर्थन, ये पता चल जाएगा कि Vishwakarma Samaj की हिस्सेदारी कितनी होने वाली है।
Vishwakarma Samaj की हिस्सेदारी जो है कल 25 परसेंट से ऊपर चले जाएगी। मुकुल जी का कारवां कल ही शुरू हो रहा है और लोग जुड़ते जाएंगे जुड़ते जाएंगे, बहुत बड़ा कारवां बनेगा। जो लोगों को नहीं पता वो कल की रैली से एक एक आदमी को पता चल जाएगा कि ये रैली कैसी हो रही है। पटना में लोग इकट्ठा ऐसे हो जाएंगे कि ये ग्राउंड ही कम रह जाएगी, कल इतना बड़ा कारवां इकट्ठा हो जाएगा।
क्या लगता है इन लोगों के साथ अन्याय हुआ है, कोई भी हिस्सेदारी अब तक सत्ता में इन लोगों को नहीं मिल पाई है?
आज तक इनके साथ कोई चला ही नहीं है। इनके अभी ये अपना दिखा रहे हैं कि हम लोग बहुत नीचे से उठ के इतने ऊपर के लेवल पे जा रहे हैं, तभी लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं, तो ये बहुत बड़ा कारवां बन जाएगा।
कल कैसा साथ, कैसा समर्थन इन लोगों को आप लोगों को?
मुकुल जी ने जो काम शुरू किया है, जो आगाज़ किया है, हम आशा करते हैं कि बहुत बड़ी संख्या में भीड़ जुड़ करके इनका साथ देगी और अपने हक के लिए आवाज़ उठाएगी।
तो देखिए, भारतीय विश्वकर्मा महासंघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष हमारे साथ थे और भारत के सातवें राष्ट्रपति के पुत्र भी यहां पर पहुंच चुके हैं। अब Vishwakarma Samaj के पांचों पुत्रों को उनका भी साथ मिल चुका है। आने वाला दिन यानी 24 घंटे बाद 12 तारीख शुरू हो जाएगी और एक तरफ विधानसभा के अंदर Floor test चल रहा होगा तो दूसरी तरफ इस जगह पर खूब आवाज से गूंजेगी। अभी से आवाज शुरू हो चुकी है, पटना चलो पटना चलो, मगर कल रिजल्ट नजर आने वाला है। बहरहाल बड़ी तैयारी मिलरा स्कूल के ग्राउंड में चल रही है। इस खबर में बस इतना ही। अगर आपने अब तक Live Cities को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्द से जल्द Live Cities को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।